हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम एक ActionResearch लेकर आए हैं जो गणित विषय पर आधारित है। इसमें हम बच्चों को परिमाप और क्षेत्रफल की जानकारी देंगे। बच्चों में जो परिमाप और क्षेत्रफल की अवधारणा की समझ विकसित नहीं हो पाती है, उसके लिए यह ActionResearch बनाया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले विषय सूची देखते हैं। विषय सूची इस प्रकार है। क्रियात्मक शोध का शीर्षक, स्थान, शोधकर्ता का नाम, समस्या की पृष्ठभूमि, समस्या का कारण, क्रियात्मक परिकल्पना, शोध का उद्देश्य कथन, आंकड़ों का विश्लेषण तथा परिणाम। क्रियात्मक शोध का शीर्षक है परिमाप एवं क्षेत्रफल की समझ। उसके बाद क्रियात्मक शोध का स्थान है राजकीय उत्क्रमित उर्दू मध्य विद्यालय कंसुआ, जहानाबाद। शोधकर्ता का नाम है मोहम्मद ताज अफजल और कलांश है इसके लिए तेरह। समस्या की पृष्ठभूमि इस प्रकार है। बच्चों में परिमाप एवं क्षेत्रफल की अवधारणा का दैनिक जीवन की घटनाओं तथा उसकी उपयोगिता से संबंध स्थापित नहीं हो पाता है, जिससे बच्चे परिमाप एवं क्षेत्रफल की समझ विकसित नहीं कर पाते हैं। समस्या का कारण क्या-क्या हो सकते हैं? परिमाप तथा क्षेत्रफल की अवधारणा की समझ नहीं होना, परिमाप एवं क्षेत्रफल का दैनिक जीवन से संबंध स्थापित नहीं हो पाना, विभिन्न आकृतियों की समझ नहीं होना, गलत शिक्षण विधि का प्रयोग भी बच्चों में परिमाप एवं क्षेत्रफल की समझ को विकसित नहीं कर पाती है। समस्या के कारणों के साक्ष्य को हम इस सारणी की मदद से देख सकते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के कारण तथा उसके साक्ष्य मौजूद हैं। ये तथ्य के आधार पर लिखे गए हैं और यह सारे के सारे शोधकर्ता के अंतर्गत किए गए हैं। आइए अब क्रियात्मक परिकल्पना करते हैं, जिसमें कक्षा के स्तर को समझा जाता है। कक्षा के स्तर के अनुसार ही हम अपना शोध कार्य करते हैं। बच्चों को विभिन्न आकृतियों से पहचान कराना, आसपास के संरचना और वस्तु की मदद से परिमाप और क्षेत्रफल की अवधारणा समझाना, विभिन्न आकृतियों के परिमाप और क्षेत्रफल बताना और दैनिक जीवन में इसके महत्व को बताना, ये सारे के सारी क्रियाएं की जाती हैं, जिसके लिए हम शिक्षण विधि और कुछ संसाधन जो उपयोग में लाए जाते हैं उनका हम यहाँ पर सारणी देख सकते हैं। शोध का उद्देश्य कथन है बच्चों में विभिन्न आकृतियों की समझ पैदा कर उसके परिमाप एवं क्षेत्रफल की जानकारी देना एवं इनका दैनिक जीवन में महत्व और उपयोगिता समझाना। आइए अब आंकड़ों का विश्लेषण देखते हैं, जिसमें शोध से पूर्व की स्थिति को समझते हैं। शोध से पूर्व की स्थिति इस प्रकार है कि दो बच्चे ही मात्र हैं जो परिमाप और क्षेत्रफल को अच्छे से समझते हैं, बाकी 25 बच्चे इसमें बहुत ही कमज़ोर हैं। शोध कार्य में हमने बच्चों को विभिन्न आकृतियों से पहचान कराई, परिमाप एवं क्षेत्रफल की अवधारणा को समझाया, विभिन्न आकृतियों के परिमाप एवं क्षेत्रफल की जानकारी दी, दैनिक जीवन में परिमाप एवं क्षेत्रफल का संबंध बताया और दैनिक जीवन में परिमाप एवं क्षेत्रफल के उपयोगिता और उसके महत्व की जानकारी भी दी। शोध कार्य में उपयोगी संसाधन रहे चौक, डस्टर, श्यामपट्ट, विभिन्न आकृतियां, शेप्स, विद्यालय में मौजूद वस्तु और दैनिक जीवन में प्रयोग की जाने वाली वस्तु और संरचना।
शोध कार्य के पश्चात जो स्थिति आती है वो इस प्रकार है कि कुल मिलाकर के 20 बच्चे परिमाप और क्षेत्रफल को अच्छी तरह समझने लगे हैं, परंतु अभी भी सात ऐसे बच्चे हैं जो परिमाप और क्षेत्रफल में अभी भी बहुत ही कमज़ोर स्थिति में हैं। शत प्रतिशत सफलता पाने के लिए हमें इस शोध कार्य को पुनः करना पड़ेगा। परिणाम की चर्चा करते हैं। आंकड़ों के विश्लेषण के पश्चात ये पता चलता है कि अधिकतर बच्चे जो हैं वो विषय वस्तु के अवधारणा को समझने में सफल हुए हैं। क्रियात्मक शोध का कार्य अधिकतम रूप में सफल हुआ है और बच्चे दैनिक जीवन में उन सभी चीज़ों का उपयोग करना सीख पाए हैं जिसके लिए यह शोध कार्य किया गया था। इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।